हालो गाइज, क्यैसे सब लोग, आज Zho Labor便 University दमबर, तो आज किस वी्रियो में हम आप लोग दिखाएंगे के एक magic, और आप लोग सिह भावभी दिङे तो देखो हमेरे पास एक छोटा छोटा कीस-पीस काजज है देखो इसमें दिखा हुआ है और इस मैजिक को दिखाने के लिए हमारे पास और एक अदमी का जोरत पड़ेगा तो आज विधरा जब तो हम इसको क्या करेंगे सिंप्ली इसको जहे हम प्लोट करतेंगे है तो है हमने इस कागज को सब इसके उपर सजा लेते हैं तो हम प्लोट के अंदर सजा लिए और आप हमारा दोस्त के हम बोलेंगे कि इसी नंबर के आंदर तू किसी एक नंबर को सिलेट करो और उसको लिख के रख दो हमको दिखाओ मत और लास्ट में आप इसको निकल के देंगे लिखो हो गया ठीक है तो हमरा दोस्त लिख लिया और हम इसको बस तिन सब्सक्राइब करेंगे उसके बाद हम बता देंगे कि इस हमरा दोस्त कौन से नंबर को चूज किया था तो मेरा दोस्त लिख दिया और इसको हम पूछेंगे कि तुमने जो नंबर लिख था है वो कितने नंबर लाइन पर है एक दो या तीन नंबर इन नंबर मतलब इस लाइन पर है अच्छी है तो मैं इस तस को तास तो नहीं है मेरे कागज गूठा लेते हैं एक बर हो गया और दो बर करेंगे बस उसके बाद बता देंगे उसने कौन सी नंबर को चूज किया था चलो बता ओ कौन से लाइन में है और दूसरी लाइन पर दूसरी लाइन पर ठीक है टीक है लास्ट और एक बार उसको पूसेंगे उसके बाद बाता देंगे चलो बाताओ कौन से लाइन में हैं दूसी लाइन पर अच्छी है और आप इसको हम बता देंगे कि उसने कौन से नमर को चुछ किया था इसने जो चुछ किया था वह है पंदरा है राइट क्या से किया यहाँ इसने जो चुछ किया था वह है पंदरा है यह एक मैजिक ट्रिक चलो तुम सब लोगों को भी हम सिखा देते हैं देखो उसने भी पंदरा लिखा देखाऊ इसने पंदरा लिखा था हमने भी इस पंदरा निकल दिया तो तुम सब लोगों क्या करना पड़ेगा इस टाइप का थोटा शोड़ा करके कागज़ करना पड़ेगा उसमें एक से लिके 21 तक उनको लिख लेना पड़ेगा ठीक है उसके बाद जो नमबर है उसको जिसी भी इसको क्या करना पड़ेगा तुन सब लोग को बस कर जो का घज है इसको उस तरह का से सब लोगों को टेविल में आपड़ेा इसके उपर आइसे कि राखने है भी इसके उपर थोड़ा सच inan ड़ राख आइसा यह इसको निचे रख फोर तो तो किसी भी एक नंबर को सिलेट करो लेखो फिर से लिखता हूँ लिख लिख लिया गाईस और देखो तुम क्या करना पड़ेगा इसको पूछ लेना पड़ेगा कि वह जो लिखा है एक चार नंबर एक चार कहां है तो बताओ चार दी कि मिलसा देख सकते हो कि तुम क्या करना पड़ेगा यहां इधर से पहले प्यावद इसके इसके बाद जिस लाइन पहे, उसमें बोला उसको हम बीच में रखेंगे, ठीक है? इसको हमने रख दिये, दोनों एक इसको पीछ दिये, और इसको हमने उठाबे, और और एक बार इसको साजाते हैं, और तुम सब लोग देख सकते हैं कि चार नमर जो है हमारा फर्स्ट लाइन वे आ गया है, इसको हम को क्या करना पड़ेगा, इधर से उठा के, जो चार नमर का जो लाइन है इसको भी फिर बीच में रखना पड़ेगा, इसके बाद पूठा लेते हैं, और गाइज और लास्ट और एक बार हम को इस तरह के सजलना पाएगा, उसके बाद हम बता लेगा, तुम सब लोग देख सकते हैं कि चार नमर जो हो मीड़ी पर आ गया हमारा, उसका हम क्या करेंगे, इधर से उठा लेंगे, ठीक और ठीक इस तरह के सिसको भी फिर बीच में हम रख देते हैं, चार नमर के जो लाइन है, बस हो गया, अब तुम को क्या करने पड़ेगा, इसके ग्यारा नमबर में जो तास है, मतलब जो कागा जे, वो ही इसमे सिलट किया था, तो इसके हम गिंती करके करके जाएंगे, कि ग्यार नमर पर कौन सी कागज है, देखो, एक, जो, तिन, चर्थ, पाथ, छे, शक्त, आट, देश, और ग्यारा, ग्यारा नमबर पर जो कागज रहेगा, वो ही तुम्हारा दोस्त ये लिखेगा, ठीके, तो ग्यार नमबर पर तुम्हारा जो है, एंसर आजाएगा, ठीके, देखो, ये सब, तुम सब लोग को समझ में आ गया, और नहीं समय में आ गया, तो हमको कमेंट करके बताओ, हम तुमको रिप्लाई करके जोरूर बताएंगे, तो गाइस वीडियो कैसे लागा ने कमेंट करके जोरूर बताओ, और इस बसीना आ गया, कोई बात नहीं, इसना करने फैन भी हमने चला सकते कि आबाज आएगा, तो इस कमेंट करके जोरूर बताओ, वीडियो कैसे लागा, और चला मिन दे तुम्हों नेक्स्ट वीडियो में, बाई बाई